अभी हमें कैलकुलेट करना है electric field due to disc, uniformly charged disc. एक डिस्क है, डिस्क मतलब प्लेट, उस पर चार्ज पूरे सरफेस फैला हुआ है, तो सरफेस चार्ज डेंसिटी हमने डिफाइन किया sigma coulomb sigma coulomb per metre square. Sigma मतलब होता है सरफेस चार्ज डेंसिटी के लिए। लीनियर चार्ज डेंसिटी के लिए हमने पहले देखा था रो ओ लैम्डा होता था, अब यहां सिग्मा हो गया सरफेस चार्ज के लिए। रिंग है, डिस्क है क्या? डिस्क एक्चुअली देखा जाए तो डिफरेंट रेडियस की रिंग से मिलके बना होता है। आप इमेजिन करो प्याज को जब स्लाइस में कट करते हो तो उसमें से डिफरेंट रेडियस की रिंग्स निकल के आती नहीं आती? तो डिस्क को हम मान सकते हैं कि डिफरेंट रेडियस की रिंग से मिलके बना हुआ है। जैसे कुछ इस तरह से अगर आप सोचो, ये एक रिंग है, फिर एक और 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 रिंग है। तो देखो ये डिस्क जैसा बनता चला जा रहा है, नहीं बनता चला जा रहा है ऐसा। तो जब भी कभी हमें फील्ड कैलकुलेट करनी होगी, इसका मतलब तो हम एक एलिमेंटल रिंग की फील्ड निकाल लें और उसके बाद उसको हम इंटीग्रेट कर दें, तो क्या आ जाएगी? कंप्लीट डिस्क की फील्ड आ जाएगी। अगर मुझे पूरी डिस्क की फील्ड निकालना है तो जीरो से आर इंटीग्रेट कर दें, और मुझे मान लो अगर यहीं से यहीं तक चाहिए तो यहां से यहां इंटीग्रेट कर दें। मतलब बेसिकली कहने का है डिस्क को हम रिंग से बना हुआ मान सकते हैं। एक रिंग की फील्ड निकाल के सारी रिंग्स की फील्ड को हम जोड़ दें तो टोटल फील्ड आ जाएगी डिस्क की, ये ना। तो आओ इसको कैलकुलेट करके देखते हैं क्या आता है। तो हमें पता है कि फील्ड ऑफ रिंग is, इसको डी बना लेते हैं, क्या हो जाएगा K D Q divide by R square plus X square three by two into X. X distance पर एक रिंग की जो फील्ड आएगी वो यही आएगी इस तरफ, इस आर रेडियस की रिंग की वजह से। K D Q X R square plus X square three by two. ये डी क्यू क्या है? डी क्यू इस रिंग का चार्ज है। किस रिंग का? ये रिंग जो आर रेडियस की है, जिसकी थिकनेस डी आर है, ये उसका चार्ज है। तो कैसे निकालेंगे ये चार्ज? सिंपल है, ये चार्ज डी क्यू निकलेगा sigma times of D A करके। तो ये डी ए क्या होता है? डी ए इस रिंग का एरिया है। देखो कोई भी एरिया निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला एक ही होता है, लेंथ इंटू विड्थ। लेंथ कितनी है इस रिंग का perimeter two pi r, width कितनी है d r. So D Q is equal to हो जाएगा two pi r sigma d r.
ये जो फील्ड है किसी छोटी सी रिंग के वजह से वो इतना आएगा। क्या? Sigma x divide by two epsilon naught R d r r square plus x square power three by two. क्या किया हमने, डी क्यू की वैल्यू लाके यहाँ रख दिया और थोड़ा इसको सॉल्व कर लिया। अगर इस फील्ड को मैं इंटीग्रेट कर लूं जीरो से लेके आर की वैल्यू को जीरो से लेके यहां तक, तो टोटल डिस्क की फील्ड आ जाएगी। अच्छा, कभी अगर मान लो मुझे ऐसी टाइप की डिस्क मिले जो जिसमें चार्ज खाली इतने पोर्शन में भरा हुआ है, इसको मैं आर वन से are to तक इंटीग्रेट कर लूंगा। तो अगर मैं इसकी बाउंड्री are one से are to लगाऊंगा तो खाली इतनी की फील्ड आएगी। अगर मैं जीरो से लेके are to लगा दूंगा तो पूरे रिंग की फील्ड, पूरे डिस्क की फील्ड आ जाएगी। तो आप इसी में कई सारी कैलकुलेशन देख सकते हैं। सो, ई की वैल्यू क्या आएगी, sigma x divide by two epsilon naught R d r का इंटीग्रेशन करने जा रहे हैं हम लोग, r square x square three by two, लेकिन बाउंड्री कहां से कहां तक, मुझे खैर कंप्लीट डिस्क का चाहिए तो जीरो से आर। लेकिन आप अगर बताया था अभी आपको कि बीच में खोखली डिस्क होती तो आप आर वन से are to तक कर सकते थे। इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं। इंटीग्रेशन करने का आपको तरीका पता ही होगा। इसको आर स्क्वायर एक्स स्क्वायर को टी ले लेंगे, फिर इसको इंटीग्रेट कर लेंगे। सो, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हमारे पास sigma x divide by two epsilon naught minus one by r square x square power half आएगा। तो बाउंड्री प्लेस करने के बाद क्या वैल्यू मिलेगी हमें, ई is equal to आएगा sigma x divide by two epsilon naught one by x minus one by r square plus x square power half. तो इसको अच्छे से लिखते हैं तो ई की वैल्यू आएगी sigma by two epsilon naught one minus x divide by r square plus x square की पावर हाफ। ये फील्ड आएगी। This is the field due to disc, sigma by two epsilon naught one minus x divide by r square plus x square power half.
एक इंटरेस्टिंग रिजल्ट यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, वो क्या है कि अगर ये डिस्क बहुत बड़ी हो जाए, बहुत बड़ी मतलब इनफाइनाइट तक फैल जाए, आर की वैल्यू इन्फिनिटी हो जाए, तो आर की वैल्यू इन्फिनिटी रखोगे तो क्या हो जाएगा, ये पोर्शन जीरो, तो sigma by two epsilon naught, जो कि एक प्लेट की फील्ड होती है, इनफाइनाइटली लार्ज प्लेट की फील्ड होती है, वो sigma by two epsilon naught होती है। ठीक है, तो डिस्क की फील्ड निकालने के I hope आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, कुछ सीखा होगा। फिर भी आपका कोई कंसेप्ट डिस्कस नहीं हुआ, कोई प्रॉब्लम रह जाती हो, कोई क्वेश्चन समझ नहीं आता हो या किसी पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन में कोई दिक्कत होती हो, तो आप उस क्वेश्चन को कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको प्रॉपरली रिप्लाई करूँगा। तब तक के लिए इस चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को भी बताइए। Thank you.